C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का छठा अध्याय, मैं तेरा गुणनखंड गुणज तू मेरा। पेज सतासी। चूहा और बिल्ली। भूखी बिल्ली कुंजन चूहे को पकड़ने की कोशिश कर रही है। कुंजन अभी चौदह पर है और एक बार में दो खाने कूद सकता है। बिल्ली तीन पर है। वह एक बार में तीन खाने कूद सकती है। अगर चूहा अट्ठाईस पर पहुंच जाए तो वह बिल में छिप सकता है। पता लगाओ कि क्या चूहा बच पाएगा। यहाँ उनतीस खाने दिए गए हैं। इनमें तीसरे खाने पर एक बिल्ली बैठी है और चौदहवें खाने पर एक चूहा बैठा है। ये सभी खाने आयताकार हैं। क, वे खाने जिन पर चूहा कूदा, खाली जगह। ख, वे खाने जिन पर बिल्ली कूदी, खाली जगह। ग, वे खाने जिन पर बिल्ली और चूहा दोनों कूदे, खाली जगह। घ, क्या चूहा बच सकता है? खाली जगह। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस। पता करो, अगर बिल्ली पाँच से शुरू करके एक बार में पाँच खाने कूदती है और चूहा आठ से शुरू करके एक बार में चार खाने कूदता है तो क्या चूहा बच पाएगा? बच्चों को अलग-अलग गुणज के लिए इसी तरह के सवाल बनाने के लिए प्रोत्साहित करें और एक दूसरे से हल करवाने के लिए कहें। पेज अट्ठासी। मोंटो का इंतज़ार। मोंटो बिल्ली किसी के लिए इंतज़ार कर रही है। क्या तुम्हें पता है कि वह किसके लिए इंतज़ार कर रही है? इसे मालूम करने के लिए एक तरीका है। यहाँ एक से साठ तक कुछ वर्गाकार खाने दिए गए हैं। ये खाने अलग-अलग रंगों के हैं। एक, दो, तीन, डी, चार, पाँच, छः, सात, एक्स, आठ, नौ, दस, ग्यारह, एम, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, पी, सत्रह, अठारह, उन्नीस, आई बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, ओ चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, आर इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, एन चौंतीस, पैंतीस, यू छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस, बी चवालीस, डब्ल्यू पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, एस अड़तालीस, उनचास, पचास, इक्यावन, जे बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, एच छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, उनसठ, ई साठ। हर एक संख्या जो दो से भाग हो सकती है उस पर लाल बिंदु से निशान लगाओ। उन संख्याओं पर जो कि तीन से भाग हो सकती हैं पीले बिंदु से निशान लगाओ और चार से भाग होने वाली संख्याओं पर नीले बिंदु से निशान लगाओ। ऐसे कौन से खाने हैं जिन पर तीनों रंगों के बिंदु हैं? इन खानों के ऊपर कौन से अक्षर हैं? इन अक्षरों को क्रम से नीचे लिखो। खाली जगह। पेज नवासी। म्याऊं खेल। इस खेल को खेलने के लिए सब लोग एक गोले में खड़े होते हैं। एक खिलाड़ी बोलता है एक, अगला खिलाड़ी कहता है दो, और ऐसे ही खेल चलता रहता है। जिस खिलाड़ी को तीन या फिर तीन से भाग होने वाली संख्या बोलनी है वह उस संख्या की जगह म्याऊं कहेगा। जो म्याऊं कहना भूल जाएगा वह खेल से बाहर हो जाएगा। आखिरी बचा खिलाड़ी जीत जाएगा। तुमने कौन सी संख्याओं को म्याऊं से बदला? तीन, छः, नौ, खाली जगह। यहाँ बच्चे खेलते हुए दिखाए गए हैं। इन संख्याओं को तीन के गुणज कहते हैं। संख्या तीन को चार से बदलकर इस खेल को खेलें। अब तुमने किन संख्याओं को म्याऊं से बदला? ये संख्याएं चार के गुणज हैं। पांच के कोई भी दस गुणज लिखो। खाली जगह। बच्चों को इस खेल को अलग-अलग संख्याओं के गुणज के साथ बार-बार खेलने को प्रोत्साहित करें। पेज नब्बे। पासे का खेल। दो पासों को एक साथ फेंको। पासों के ऊपर कौन से अंक नजर आ रहे हैं? इन अंकों की दो अंकों वाली एक संख्या बनाओ। अगर यह संख्या गोले के बाजू में लिखी गई संख्या का गुणज है तो तुम उसे गोले में लिख सकते हो। अब तुम्हारे दोस्त की बारी है। जो दस बार में Zyada संख्या लिखेगा वह जीत जाएगा। यहाँ दो बच्चे खेलते हुए दिख रहे हैं।
मेरे पासों में तीन और दो हैं। अगर मैं तेईस बनाता हूँ तो वह किसी भी संख्या का गुणज नहीं है, इसलिए मैं बत्तीस बनाऊंगा, जो कि चार का गुणज है, और उसे लाल गोले में लिख दूंगा। यहाँ चार वृत्त दिए गए हैं। वृत्त संख्या चार लाल रंग का है, वृत्त संख्या पाँच काले रंग का है, वृत्त संख्या छह नीले रंग का है और वृत्त संख्या सात हल्के बैंगनी रंग का है। पेज इक्यानवे। Sajha गुणज। कोई एक संख्या सोचो, अगर वह तीन का गुणज है तो उसे लाल गोले में लिखो, अगर वह पाँच का गुणज है तो उसे नीले गोले में लिखो। यहाँ पर दो वृत्त एक दूसरे को काट रहे हैं। एक वृत्त लाल रंग का है और दूसरा नीले रंग का है। मैं पंद्रह को कहाँ लिखूं? वह तीन और पाँच दोनों का गुणज है। कुछ संख्याएं तीन और पाँच दोनों के गुणज हैं, इसलिए हम उन्हें तीन और पाँच दोनों के Sajha गुणज कह सकते हैं। सोचो, अगर तुम तीन और पाँच के Sajha गुणज बैंगनी हिस्से में लिखते हो तो क्या वे लाल और नीले दोनों गोलों में भी हैं? इन Sajha गुणज में से सबसे छोटा कौन सा है? खाली जगह। खेल को दो और सात संख्याओं के साथ दोहराओ। दो और सात के Sajha गुणज लिखो। खाली जगह। पेज बानवे। खेल को चार, छह और पाँच के गुणज को गोलों में रखकर फिर से खेलें। चार, पाँच, छह। यहाँ पर तीन वृत्त दिए गए हैं। यहाँ एक पेड़ भी दिखाया गया है। पाँच और छह के कौन से Sajha गुणज तुमने हरे भाग में लिखे हैं? चार और छह के कौन से Sajha गुणज तुमने नारंगी भाग में लिखे हैं? कौन से रंग वाले भाग में तुमने चार, छह और पाँच के Sajha गुणज लिखे हैं? चार, छह और पाँच का सबसे छोटा Sajha गुणज कौन सा है? खाली जगह। पहेली। इमली के बीज। सुनीता ने कुछ इमली के बीज लिए। उसने उनसे पांच पांच के समूह बनाए तो पाया कि एक बीज बच गया है। उसने छह छह के समूह और चार चार के समूह बनाने की कोशिश की। हर बार एक बीज बच गया। सुनीता के पास कम से कम कितने बीज हैं? बच्चों को इस तरह की क्रियाओं को बीज और पत्थर आदि के साथ अपने आप करने को प्रोत्साहित करें। पेज तिरानवे। कुछ और इमली के बीज। अम्मिनी इमली के बारह बीजों को अलग-अलग तरह की आयतों में लगा रही है। बारह इमली के बीजों का उपयोग करके इस तरह की और आयतों को बनाने की कोशिश करो। तुम अलग-अलग तरह की कितनी आयतें बना सकते हो? अगर तुम्हारे पास पंद्रह इमली के बीज हों तो तुम कितनी आयतें बना सकते हो? ग्रिड को रंगना।
यहाँ एक ग्रिड दिखाया गया है। उसमें चौकोर खाने बने हुए हैं। यहाँ एक बच्चा भी दिखाया गया है। इधर दिए गए ग्रिड में 20 खानों की Aayat बनाई गई है। इस Aayat की चौड़ाई दो खानों के बराबर है। इसकी Lambayi कितनी है? 20 खानों से अलग तरह से बनी एक Aayat को रंगो। पेज चौरानवे। तुमने जो Aayat रंगी, उसकी Lambayi और चौड़ाई कितनी है? तुम 20 खानों की Aayat को कितने तरीकों से रंग सकते हो? उन सबको ग्रिड में रंगो और रंगे हुए हर Aayat की Lambayi और चौड़ाई को लिखो। चूड़ियाँ। यहाँ एक चित्र में दो बच्चियाँ चूड़ियों से खेल रही हैं। एक सलाख पर 18 चूड़ियाँ हैं। मीना उन्हें समूह में रखने की कोशिश कर रही है। वह उन्हें दो, तीन, छः, नौ और 18 के समूह में रख सकती है, किसी भी चूड़ी को छोड़े बिना।
अगर वो एक चूड़ी का समूह बनाती है तो उसके पास कुल कितने समूह होंगे?
अब अलग-अलग चूड़ियों की संख्या के लिए तालिका को पूरा करो। हर एक संख्या के लिए देखो कि कौन से अलग-अलग समूह बनाए जा सकते हैं। यहाँ एक बच्ची चूड़ियों के साथ दिखाई गई है।
यहाँ एक तालिका दी गई है। इस तालिका में दो कॉलम हैं। पहले में चूड़ियों की संख्या लिखी है और दूसरे में अलग-अलग समूह जो हम बना सकते हैं। चूड़ियों की संख्या 18, समूह जो हम बना सकते हैं 1, 2, 3, 6, 9 और 18। चूड़ियों की संख्या 24, समूह हम बना सकते हैं 1, 2,
खाली जगह पाँच खाली जगह नौ खाली जगह सात खाली जगह दो खाली जगह दस खाली जगह एक खाली जगह बीस खाली जगह तेरह खाली जगह इक्कीस खाली जगह। पेज पचानवे।
चूड़ियों की संख्या 5, 9, 7, 2, 10, 1, 20, 13 और 21 के बारे में आपको लिखना है।
चार्ट को भरो। इधर दिए गए गुणा के चार्ट को भरो। यहाँ एक चार्ट दिया गया है।
इसको तेरह बराबर बराबर लाइनों में बांटा गया है। हर लाइन में तेरह वर्ग हैं,
जिसमें कुछ खानों में संख्याएँ लिखी हैं और कुछ खाने खाली हैं। X एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह।
बीस, इक्कीस, चालीस, बहत्तर, छियासठ। चार्ट में हरे खानों पर विचार करो। ये दिखाते हैं कि अलग-अलग संख्याओं को गुणा करने पर हमें बारह मिल सकता है। बारह बराबर चार गुणा तीन, इसलिए बारह संख्या चार और तीन दोनों का गुणज है। इसी तरह बारह संख्या छः और दो तथा संख्या बारह और एक का गुणज भी है। इसलिए हम कह सकते हैं कि एक, दो, तीन, चार, छः, बारह संख्या बारह के गुणनखंड हैं। बारह, चार गुणा तीन, छः गुणा दो, एक गुणा बारह। पेज छियानवे। दस, पाँच गुणा दो। दस के गुणनखंड कौन से हैं? खाली जगह। क्या तुम इसे इस चार्ट से कर सकते हो? छत्तीस के गुणनखंड कौन से हैं? खाली जगह। इस गुणा के चार्ट से छत्तीस के सभी गुणनखंड ढूंढो। ऐसी सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिसके गुणनखंड तुम इस चार्ट से मालूम कर सकते हो? उससे बड़ी संख्याओं के लिए तुम क्या कर सकते हो? Sajha गुणनखंड। 25 के गुणनखंड को लाल गोले में और 35 के गुणनखंड को नीले गोले में लिखो।
यहाँ दो वृत्त बने हैं जो कि एक दूसरे को आपस में काट रहे हैं। एक लाल रंग का है और दूसरा नीले रंग का है।
तुमने दोनों गोलों में आने वाले भाग बैंगनी में कौन-कौन से गुणनखंड लिखे हैं? ये 25 और 35 के Sajha गुणनखंड हैं। अब तुम 40 के गुणनखंड को लाल गोले में और 60 के गुणनखंड को नीले गोले में लिखो। दोनों गोलों में आने वाले बैंगनी भाग में आपने कौन-कौन से गुणनखंड लिखे हैं? 40 और 60 के लिए सबसे बड़ा Sajha गुणनखंड कौन सा है? पेज सत्तानवे। गुणनखंड पेड़। गुणनखंड के पेड़ को देखें। अब क्या तुम इस तरह का एक और पेड़ बना सकते हो? तीन, तीन, नौ, दो, अठारह, अठारह। तुम चौबीस का गुणनखंड पेड़ कितने तरीकों से बना सकते हो? उनमें से तीन को नीचे बनाओ। यहाँ तीन खाली जगहें दी गई हैं। चौबीस, चौबीस, चौबीस। दूसरी संख्याओं के लिए भी गुणनखंड पेड़ बनाने की कोशिश करो। पार्क का रास्ता। यहाँ एक चित्र है जिसमें एक व्यक्ति और कुछ सामान दिखाया गया है।
एक, अनु के घर में एक पार्क है। उस पार्क के बीच में एक रास्ता है। उन्होंने रास्ते को दो फीट, तीन फीट और पाँच फीट की टाइलों से टाइल करने का फैसला लिया। मिस्त्री ने पहली पंक्ति को दो फीट की टाइल से, दूसरी पंक्ति को तीन फीट की टाइल से और तीसरी पंक्ति को पाँच फीट की टाइल से टाइल किया। मिस्त्री ने किसी भी टाइल को नहीं काटा। रास्ते की लंबाई कम से कम कितनी है? पेज अट्ठानवे। दो। मनोज ने एक नया घर बनाया है। वह फर्श पर टाइल बिछाना चाहता है। कमरे का आकार नौ फीट गुणा बारह फीट है। बाजार में तीन तरह की चौकोर टाइलें हैं। एक फुट गुणा एक फुट, दो फुट गुणा दो फुट और तीन फुट गुणा तीन फुट। उसे कौन से आकार की टाइल खरीदनी चाहिए ताकि वह बिना काटे उन्हें बिछा सके? यहाँ एक बच्चा दिखाया गया है जिसके हाथ में टाइलें हैं। यहाँ एक और चित्र है, उसमें तीन मकान दिखाए गए हैं और तीन बच्चियाँ दिखाई गई हैं। रानी का घर तीन, गीता का घर, नसीमा का घर। रानी, नसीमा और गीता एक दूसरे के पास रहती हैं। उनके घर से सड़क की दूरी नब्बे फुट है। उन्होंने घर से सड़क तक टाइल करने का फैसला लिया। उन सबने अलग-अलग डिज़ाइन और लंबाई की टाइलें खरीदी। रानी ने सबसे छोटी टाइल खरीदी, गीता ने बीच के आकार की टाइल खरीदी और नसीमा ने सबसे लंबी टाइल खरीदी। अगर वे बिना किसी टाइल को काटे रास्ते को टाइल कर सकती हैं, तो तीनों ने किस आकार की टाइल खरीदी? तीन अलग-अलग तरीके बताओ। समझाओ कि तुम्हें यह उत्तर कैसे मिलता है। फुट पर चर्चा करना उपयोगी होगा, खासकर जब हम उसका उपयोग अपनी लंबाई के बारे में बातचीत के समय करते हैं। बच्चे अपने सेंटीमीटर स्केल का उपयोग करके एक फुट की लंबाई का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसी के साथ चौदह अध्यायों की इस पुस्तक का छठा अध्याय पूरा हुआ। स्वर मोइनुल हसन नियाज़ी।
तकनीकी नियंत्रण बैटलैंग लिंगदोह, तकनीकी सहायक विकास संघवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा।
निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.